पहले आदमी मर जाते थे और आत्माएं भटकती थी, अब आदमी जिंदा है और कागजों में मारा जा चुका है। विकासखंड bhatni का एक मामला है जो deoria जिले में पड़ता है। ये जो शख्स हमारे साथ विजय प्रताप सिंह पुत्र स्वर्गीय रा, श्री राम आशीष सिंह उर्फ तूफानी सिंह जो इस समय मेरे साथ ही खड़े हैं, मैं अभी जिंदा हूं और जिंदा व्यक्ति को कागजों में मृत घोषित कर दिया गया है। यह कैसे हुआ, हम इन्हीं से जानने का प्रयास करते हैं। क्या नाम पड़ेगा आपका?
विजय प्रताप सिंह।
क्या मामला हुआ है आपके साथ?
मामला यही है कि प्रधान ने धोखेधड़ी से हमारा अभिलेख में से नाम फाड़ा है और खतौनी पर अपना नाम दर्ज किया है।
जमीन का मामला है?
हाँ, ज़मीन का मामला है।
आपके माता पिता?
हमारे माता पिता एक्सपायर कर गए हैं। माता जी का डेथ आठ मई 2021 को और पिताजी का डेथ छः जनवरी 2022 में हुआ है।
आप रहते कहाँ थे?
हम माता जी जब जीवित थी और पिताजी तो हम यहीं रहते थे और माता जी जब एक्सपायर कर गई तो यहाँ कोई खाना बनाने वाला और कोई देखने वाला नहीं था, तो इसीलिए हम पिताजी के मामा के यहाँ पगरा बाज़ार गोपालगंज बिहार में चले गए, वहीं रहते थे।
इस मामले पर अब तक प्रशासन के द्वारा कोई कार्रवाई की गई है कि नहीं?
अभी तक तो एफआईआर दर्ज नहीं हुआ है और हम लोगों को बस इधर से उधर दौड़ाया जा रहा है। अभी प्रशासन ने एफआईआर दर्ज नहीं की है, दोषियों को सज़ा नहीं दी है।
देखिए, योगी जी फायर ब्रांड नेता कहे जाते हैं और सूबे की मैं बात कर रहा हूं। यहां पर पूरा घर आप देख सकते हैं। इस बच्चे के माता पिता नहीं हैं। एक अनाथ बालक जिसके साथ बालक बोल रहा है कि पूरे जो गांव वाले हैं मेरे माता पिता हैं, तो एक तरह से फर्ज भी बनता है, अब प्रशासन का भी फर्ज बनता है कि अब बालक को न्याय दे। एक एफआईआर तक इस पूरे मामले में नहीं हुआ है। हमारे साथ एक समाज सेवी हैं, उनसे हम जानने का प्रयास करेंगे। क्या नाम होगा सर आपका?
मेरा नाम विशंभर नाथ तिवारी, भारतीय जनता पार्टी मंडल उपाध्यक्ष bhatni.
क्या इस पूरे मामले प्रकरण को आप बताएं, बताने का प्रयास करेंगे?
लंबा समय तक बता सकते हैं ना?
शॉर्ट समय, मतलब कुछ ज्यादा नहीं।
विजय प्रताप सिंह हमारे गांव का लड़का है। इसके पैदाइशी से मैं जानता हूँ, यहीं पैदा हुआ था, अपने माँ के कोख से पैदा हुआ था और मेरा ही लेकर के इनके पिताजी को मैं ही लेकर गया था विकास खंड में, जो परिवार रजिस्टर में इनका नाम दर्ज हुआ। कुछ दिन के बाद इनके पिताजी को पैरालिसिस हो गया, अनबेड हो गए। इनकी माताजी लेकर रहती थी, माताजी भी इनके एक्सपायर हो गई, तो ये लोग उनके पिताजी के मामा के यहाँ चले गए, फिर वहाँ पिताजी भी एक्सपायर हो गए। फिर एक्सपायर के बाद अभी उन्नीस बारह को ये मामला सामने आया कि इनका नाम परिवार रजिस्टर में पंद्रहवें नंबर पे था। परिवार रजिस्टर के पन्ने में पंद्रहवें नंबर पे था। उस पंद्रहवें नंबर को स्केल लगा के फाड़ दिया गया है और परिवार रजिस्टर का वो पन्ना देखने पे ये महसूस होता है, एक एक आँख वाला भी देख सकता है, जिसको कम दिखाई दे, बिना चश्मा का भी देख सकता है कि वो जो है पंद्रहवां अंक फाड़ा गया है।
अच्छा, इस मामले में कौन कौन लोग संलिप्त?
इसमें पहले तो पंचायत सेक्रेटरी जिनका अभिलेख है वो कैसे फाड़ा वो है। दूसरी जो है हमारे सले हमारे हल्का लेखपाल हैं अमजद अली खान, जिन्होंने अभिलेख में उनका नाम चढ़ा। एक और मामला है कि पिता अगर दो भाई हैं तो पिताजी के उनके पिताजी के मरने के बाद उनके भाई रामनयन सिंह वारिस होते हैं और रामनयन सिंह के परिवार रजिस्टर में जीते जी उनके बच्चों का नाम चढ़ा है। एक फ्रॉड ये भी हुआ है। और अभी तक मैं पांच बार एसडीएम से आपके पास सलेमपुर, एक बार डीएम, एक बार कप्तान और दसों बार थाना प्रभारी bhatni के पास जा चुका हूं। इसको लेकर के अभी तक कोई एफआईआर न हुआ, न कोई कार्रवाई हुआ, न कोई दोषी पकड़े गए।
अब इस पूरे मामले में लेखपाल की मिली भगत?
लेखपाल की मिली भगत है, सेक्रेटरी की मिली भगत है और प्रधान प्रधान उनके दो भाई और उनके चाचा, ये सारे लोग संलिप्त हैं इसमें।
जैसे यह मामला हुआ है, अब तक कोई एफआईआर दर्ज नहीं है। अगर मान लीजिए कि एक एक उदाहरण समझ लीजिए कि अगर इस बच्चे के साथ कोई इस गांव का कोई व्यक्ति अगर खड़ा नहीं होता तो आज मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं कि अब इसमें कार्रवाई क्या होगी मैं नहीं बता सकता हूं, लेकिन अगर इस बच्चे के साथ पूरा अगर गांव खड़ा नहीं होता तो निश्चित तौर पे कुछ नहीं होता। और गुमनामी के तरीके से कितनी जमीन है?
लगभग दो एकड़ करीब जमीन है।
दो एकड़ की जो जमीन है गुमनाम तरीके से एकदम गुम हो जाती। प्रशासन और शासन में जो नेता बैठे हैं उनसे आप क्या अपेक्षा रखते हैं?
हम यही अपेक्षा रखते हैं कि हमको न्याय चाहिए और जो दोषी हैं उनको, और विधायक से भी मैं मिल चुका हूँ और जो दोषी हैं उनको सज़ा दिया जाए।
और जिलाधिकारी महोदय से?
जिला अधिकारी महोदय से भी मिला हूँ तो उन्होंने बस आश्वासन दिया है कि हाँ आपके साथ इंसाफ होगा, बाकी अभी कुछ नहीं हुआ है, एफ I R तक दर्ज नहीं हुआ है।
आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।